हेलो, what's up guys, क्या हाल चाल आपका कहाई यह जो मेरे पीछे आपको यह दिख रहा है यह इसके आपको Samsung Crystal Vision TV है इस TV को यार हम पिछले 10-15 जिन से इस्तेमाल कर रहे हैं लगब लगब पचास घंटे के उपर हम लोग इसको इसको इस्तेमाल कर चुके हैं इसमें हमने यार वो सब कुछ किया है मतलब कि जैसे बात करें मैंने इसमें action film देखी मैंने इसमें HD content देखा, मैंने इसमें cricket देखा, action film देखी गाने सुने, music सुना, सब कुछ मतलब हर एक मावले मैंने इस TV को test कर लिया है जो कि आप solar के थूर चार्ज कर सकते हो और type C के थूर आप उसको चार्ज कर सकते हो यह दो तरीके से चार्ज कर सकते हो आपको इसमें assistant button भी मिलने वाली चलो यह सब तो आपको जल्दी बताने वाले है इससे लिए TV अन्बॉक्स करें जा ले है यह अच्छी बात आपको जाकर के बजार से दौर्ट के सेल ने खरीना पड़ेगा तो यह देखो यार इसमें टाइसन OS इस बार यह है इसका user interface हर बार की तरीके से इस बार टाइसन OS अपडेट कर दिया गया है आपको ऐसा नहीं है कि आपको जो है समार्टीवी सैंसंग क्रिश्टल विजन तो आपको यह 43 इंच से लेकर के 65 इंच में टिवी मिलना लिए लिए और खरीडना चाहते हो अगर इसको इसके लिंक्स मेरे डेस्क्रिप्शन बॉक्स पर मिल जाएगी और एक रिक्वेस्ट है यार प्लीज मेरी दी हुई लिंक् और हमें कुछ penny amount मिल जाएगा हम आपसे इसलिए रिक्वेस्ट करने को कि यह जो टीवी है न हमको सैंसंग ब्रैंड ने दी हम यह खुद लेकर के आँए आपके लिए रिव्यू करने के लिए और आपको एक ट्रू रिव्यू जिससे दे पाए हम किसी भी ब्रैंड के दबा और इस तरह ली टीवी के बारे मैंने आपको सबकुछ जाए शेली प्लीज बाइफ रॉख की बात करना चाहिए अपसे यह देखिए आपको बेजल लेश डिजाइन मिल लाई है हलके लके नीचे से बेजल आपको बेजल आपको प्लास्टिक का स्टेंड में लेवला इंब अगर आपको सेट आप करना तो उसमें आपको एक विरूप एक्स्टा नहीं देने पड़ेगी वही बात के अगर आपको प्लास्टिक का ही पैनल मिलने वाला है जैसे कि 222 में था लेकिन जो पैनल है काफी ज्यादा पतला कर दिया है इसके लुक्स काफी अच्छे लग रह अगर इसके पैनल की बात किया तो आपको यह 8-bit FRC विए डिलेट पैनल आप बोलोगे विए और डिलेट पैनल आपने कैसे पता किया तो आप जब इसमें ऐसे करते हैं तो जो कलर है वह फैलने लग जाते हैं आपको बता देते हैं वह बहुत ज्यादे अच्छे कलर पिच् आपको इसमें जो की आपको EARC पोड के साथ आता है अब आप आप पिछले कई जिन से इस वाली समार्ट तीवी को यूज कर रहे हैं और मैंने इसमें हर एक मावले में इसे वाली टेस्टिंग कर लिया है तो टेस्टिंग के साथ आपको बताना जाएंगे सब से पहले इसक यहां पर दिख रहा होगा। यहां पर एसिंटेंट की बटन इसमें एकन आपट में अपडेट खाए लकिन आप आते हुए शिक कलर पिक्चर कॉलिटी के बारे बारे बें आप इसमें SD content देखे हो गोगे सेट आप बॉस के थुरू तो आपको काफी ज्यादा अच्छा लगेगा आप SD करने जब आप फैंवी सार बैट के देखो कि आपको वाकाई में मज़ा एगा आप डेली से हो कोई भी टाइप के देखो SD content में लेकिन जैसे ही आप HD content में आते हो मतलब इसके देखो 4K मतलब यह है कि आप TV Full HD में आप कोई भी content देख रहे होगे लेकिन उसको tuned अप करके आपको इस TV आपको 4K में दिखाएगी लगबग-लबग 90-95% तक 4K में convert कर देती है वाकाई में आपको next level का मज़ा आने वाल आइस वाले TV में लेकिन जैसे ही आप 4K में आतो हो आप पुलगे का आप सीनमा हॉल में बैठे हुए हो तो कि ऐसे कलर पिच्चर क्वाल्टी आपको मेरे खाल से अधार TV में नहीं मिलने वाली खासकर 2023 में Samsung Crystal iSmart भी launch हुई थी और Samsung Crystal ये vision है यो इस वाले TV इस वाले TV में लग बल बल एक दू हजार का फरक रहता अब आपका question यह है Samsung Crystal विजन लिया है Samsung Crystal iSmart तो मैं करने जाँगो आप Samsung Crystal iSmart भी ले सकते हो क्योंकि इस वाली TV में आप 400,000 रुपए दे करके एक स्मार्ट रिमोट ले सकते हो और इस वाली TV दे सकते हो दोनों में color picture quality में आपको मेरे खाल से कोई भी डिफरेंस ही मैंने दोनों TV ये अन्बोक् सबसे पहले मैं बात करना चाहूंगा आपसे जैसे ही मैं इसमें देखे मैंने cricket देखा इंडिया वर से पाकिस्तान का पूरा-पूरा मैंने मैश देखा एशिया कप का मेरे को कहीं भी M.E.M.C की प्रबलम लगी नहीं इस वाली TV में जो cricket की बॉल ती उसमें चरा भी जिटर नैसमें दें कि एक साथ कई सारी मुरे को बाल्स दीखने लग जाया है बहुत ज़्यादा पर परफेक्ट के साथ इसमें मुझे को cricket बहुत मज़ा आया आप एक्शन फिर्म देखोस में भी ज़्यादा तलवार और बार यूज हो रही है बंदोग या एक्शन बहुत ज़् अधर प्राइजींग है न मेरी ख्याब से इस प्राइजिंग के साथ से प्रेजन टायम में बहुत जाद आची टीवी आप दे रही है आप शौमी की टीवी लेलो प्राइस और मेरे स्क्रीन की से बाकी और फ्रेस इसको ए प्राइज पर दीख रहा होग वह को ईप्राइज मेरे स्क्रीन के उपर आपको दिख रहे होगी लेकिन इस वाली पर्टिकूलर टीवी की बात कीजिए आप चाहिए 65 इंच गिलो 50-55 सब में आपको फैंट स्क्राइश सटी के अगर आगे बढ़ा जाए इस वाली तीवी में तो आप जब इसके सांड की ओर आथे हो अगर आपके रूम में एसी या 43 इंज की टीवी ले रहो तो वहाँ पर देखो या आप बहुत आराम से इस वाली टीवी को यूज कर सकते हों वहाँ पर आपको आवाज बहुत अच्छे आएगी लेकिन अगर आपको रूम में कूलर यूज करते हो या फिर फैन यूज करते हो तो वहाँ पर आपको साउंड की कमी 100% लगने वाली तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप 5000 का साउंड बार ले लिजे अंडर 5000 में बहुत अच्छे साउंड बार मिल जाएंगा आपको 100 वाट के या फिर अंडर 10,000 में तो आपको 5.1 के साउंड वाले मिल जाएंगे और आपको खरीने जाते हैं उनके भी तो उनकी भी लिंक्स में डेस्क्रिशन बाक्स में डाल दूँगा बेस्ट साउंड बार अंडर 5000 और अंड अब देखो साउंड की बात किया तो आपको इसमें Dolby Atmos नहीं मिलता है आपको इसमें तो ऐसा नहीं कि वो बहुत बड़ी कमी है क्योंकि Dolby Atmos के स्पीकर ही 40,000 के आते हैं तो मैंने नौन बस बता आप प्रेटिस जार में टीवी में आप जो है 40,000 के स्पीकर नहीं लगाओ लेकिन अगर आप पिचर कोडे की बात करोगी तो आपको HDR10, HDR10+, HLG ये तीनों फॉर्मेट में याली टीवी चलने वाली है हाँ आपको Dolby Vision नहीं मिलता जैसे कि Dolby Atmos नहीं मिलता लेकिन यह इतनी बड़ी कमी नहीं है क्योंकि HDR10+, HDR10 के content इस वाली टीवी में आप Xiaomi X Pro की Dolby Vision क content चलाओ और इसमें HDR10+, आप कह दो कि इसमें ज्यादा brightness आपको लग रही है क्योंकि इसकी brightness मैंने सुरुआत में बोला था बहुत ज्यादा bright है टीवी जो की वाकई में बहुत ज्यादा अच्छे crystal clear और पंची vividness लेके आती इस वाली टीवी में मैं color और picture quality का इस वाली टीव आपको फैन हो गया मेरे को लगा ही नहींता है कि इतनी बहुतरी इने वाली है आप मैं फिर से कहूंगा ये वी ये पैनल है उसके बहुत आपको कोई भी आड़र टीवी मैंने बहुत सारी टीवी टेस्ट करी यार लेकिन इस प्राइज में 2023 मोडल सामसंग ने लांग किया इस प्राइज रेंज के आपको लगता है तो उन दोनों टीवी आपको वाकई में आपको लगता है नहीं हो इसकी अच्छा लगता है आप बात किए तीवी के कुछ कमी के आप से बात करना चाहेंगे, सबसे बड़ी कमी जो है, कि आप यह विये पैनल है, तो साइड एंगल विव आपको 10% तोले से फिर्डेड लग सकते हैं, और दूसी बात किए तो आपको इसमें डॉल भी विजन नहीं मिलता और ना ही डॉल सबसे बड़ी कमी लगी मुझे असवाली टीवी में, लेकिन हाँ, विये पैनल है, तो उसके साइड एंगल वी वाला तो चलता है, लेकिन डॉल भी विजन डॉल भी एटमस, अगर सैमसंग एड करें, तो मैं काल से यार, बहुत ज़्यादा अच्छा हो जाएगा, सब तो म वही बास के सब्सक्राइब टीवी के तो यार, ब्राइटनेस, मैंने जैसे मुझे बड़ा है, टॉप ब्राइटनेस बहुत ज़्यादा अच्छी है, और साथ-साथ में आपको इसमें डी ब्लैक मिलने वाले हैं, डी ब्लैक भी बहुत ज़्यादा बेश्ट है, क्योंकि व वह भी काफी अच्छा लगाया गया है, जो की 4K बिट प्रोसेसर लगाया गया है, इसके तुरू आप गेमिंग भी नेश्ट लेवल की कर सकतो इसमें, अला कि 60fps तक की गेमिंग सेस्ट है क्योंकि 60Hz का ही पैनल है, लेकिन आप एक्स बॉक्स या फिर जो है, सूनी का प्ले बहुत कम होते हैं, अब नेट्फिक्स में उसके रिचार्ड यह देखो, 700 तक की रिचार्ड आता है, तो नौर्मल सी बात है, अगर कर दो तो अच्छी बात है, लेकिन हाँ, आपको अगर HDR 10 प्लस भी देखो, तो वो भी आपको बहुत ज़्यादा भैतरी में दोला है, जो कहना चाहूंगा, इसको खरीडना जाता है, तो इसकी लिंक से इन डेस्क्रिप्शन बॉक्स आपको मिल जाएगी, मेरी द्यू होई लिंक से खरीदे, क्योंकि यार ये टीवी मुझे किसी ब्रैंड ने ने दी, याब मेरी द्यू ही लिंक से खरीते है, तो हमें कुछ छोट